और अब हम उपिनियन पोल के उस हिस्से पर पहुंच गए हैं जिसका सबको इंतजार है, हमें भी इंतजार है करनाटेक में किस पार्टी को कितनी सीटे मिल सकती है, हर सीट का डेटा हम आपको देंगे लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि जीनियूस के लिए मेटराइज नहीं उपिनियन पोल किया है सबसे बड़े उपिनियन पोल में 2,80,000 लोगों का सैंपन लिया गया है, नहीं 2,80,000 लोगों से सवाल पूछा गया है सर्वे 29 मार्श से 30 सपरेल के बीच किया गया है, जबकि उपिनियन पोल का मार्जन ओफ एरर प्लस माइनस 5 पीसद रखा गया है यहां से सम्म आपको साफ कर दें कि उपिनियन पोल है, यह चुनावी नतीजे नहीं है लेकिन ओपिनियन पोल भी काफी कुछ कहता है, एक संकेत दिखा देता है कि जनता की मन में क्या है लेकिन जनता जनारदन है, मैं एक बात कहना जाता हूं सर, आपने पुषकर सिंग धामी जी की बात की लेकिन जनता हमारी कितनी जनारदन है उसमें उनके नाम पर नारा चला, लेकिन खुद कोशारी जी नहीं, आप कीजिए खाब, हमारे खंडूरी है जरूरी, वो नारा था, खंडूरी ये खुद हार गये, और मैं एक और बता दे तो, एक और बता दे तो, उलत देवी जीद गई, डॉक्टर बन्मों सिंग हार गये चलिए दीपक, आप अच्छी तरीके जानते हैं, ये सब क्यों होता है 2018 की बात करें, तो BJP को 43.3 मिला था, कॉंग्रेस को 34.2 मिला था, और JDS को 16.6 मिला था, यानि सेंट्रल करनाटक में, अगर हम दीपक देखें, तो JDS को अच्छा खासा नुकसान होता हुआ, दिखाई दे रहा है, BJP की जो बढ़ात है, 44% के साथ बनी हुई, और seat share क्या होग इसमें सेंट्रल करनाटक में किसको कितनी सीटे मिल रही है, किस पार्टी को कितनी सीटे मिल रही है, वो भी आपके सामने है, तो देखिए, अगर मैं BJP की बात करूँ, तो 18-23, कॉंग्रेस को 3-8, JDS को 0, और अधरस के खाते में 0, यानि 26 सीटों पर BJP जो है, वो 18-23 सीटो पर दिखाई दे रही है, अधिपक? वो धर्म के परतित काफी कटर भी है, और बहुत बिद्वत और तरीके से करने वाले लोग है, तो यहाँ पर BJP हमेसा अपना पकड़ बना के रखी हुई है, और सही पूछिए तो यहाँ पर ओ लोग भी है, जो जिनको कहा जाता है कि पढ़े लिखे जगों का एक एरिया हो वहांपर यह PFI का वहां से क्लैश बहुत ज्यादा होता था और इसलिए वो रिजेंड में इतना यह जरूर है इतना 18-19 सीट्स मिलने वाला ही है, ठीक है, लेकिन प्रदीर जी मुझे कई एक्सपर्ट ही भी बोलते हैं कि वहां पे तो वो का लिंगा और लिंगाया थे, उन की प्रीचिंग भी अलग अलग तरे की है, और वो लोग हिंदू-मस्लिम के लफड़े में फस्ते नहीं है, ऐसा है क्या वाकिए में? जनाधार है, उस पर अपनी पकड़ बनाने में, बनाई रखने में सफल हुई है, और वो बढ़ा तलिये हुए, जी, अगले सवाल का वक्त हो चुका है, करनाटक की सियासत में, तटिये करनाटक, बीजेपी का गड़ रहा है, और क्यूं गड़ रहा है, क्यूंकि लिंगाय कमिनिटी जो है, वो तटिये हिलाके में, अच्छी खासी संख्या में, तो किस पार्टी को कितने वो तटिये करनाटक की, एक किस सिटो की अगर बात करें, तो बीजेपी को बावन परसेंट बिलता हुआ दिखाई दे रहा है, कॉंग्रेस को 40 फीसाद, जेडियेस को 5 और अ 2018 के चुनाव में मिला था, अब ये जानना दिल्चस्क होगा कि ये जो 52 फीसाद बीजेपी को मिल रहा है, ये सीटों में कितना बदल रहा है, किस पार्टी को 30 ए इलाके में, 30 करनाटक में सीटे मिल रही है, बीजेपी को 15 से 20, अगर मैं 2018 की बात करूँ तो बीजेपी को 30 स इस रिजन से आई थी, कॉंग्रिस की 1-6, 2018 में कॉंग्रिस को 3 सीटे मिली थी, जेडियस शून ने, जेडियस तटिय करनाटक में 2008 में भी खाता नहीं खोल बाये था, और इस बार भी हमारे उपिनिन पोल में ऐसा दिख रहा है कि जेडियस यहाँ पर भी शूनने पर है, य बले बले नहीं हो रहा है, अधिसाइद, अब आगे बढ़ेंगे, तो आप कहेंगे कि भाई, अब क्या हो रहा है, यह दो जगह थी, जहां पे बीजेपी पिछले बार भी अच्छा है, उनका परफॉर्मेस रहा हुआ है, जेडियस का भोट घटा है इस रिजन में, लेकिन ऐसा नहीं है कि कॉंग्रेस पूरी तरह से वहाँ पर माइनस है, और सबसे ज़्यादा पिछले चुनाओं में आप देखिएगा, तो यही दो जगह था जहां पे कॉंग्रेस के मार्जिन सीटे ज़्यादा थी, जिसे, कॉस्टल रिजिन हमेशा बीजेपी के साथ था, अधी जी के लिए बहुत आपने देखा होगा, तो श्री क्या आपको लग रहा है कि यही एक फैक्टर है, जो बार-बार बीजेपी को इस इलाके से जीत दिलाता है, लिंगायत कम्यूनिटी साथ है बीजेपी के, बिलकुल, बिलकुल, इसके अलावा आप देखे एक हिंद सेट कम्यूनिटी सेट को दिया है, बाकी हिंदू कम्यूनिटी सेट को दिया है, बाकी हिंदू कम्यूनिटी जहां जहां स्प्रेड है और लिंगायत भी, लिंगायत को भी 68 सेट को दिया है, तो तो बिग चंग हिंदू कंसोलिडेशन के उपर उन्होंने ध्यान दिया है, आप देखें वो रिसर्वेशन का मुद्दा हो वो सब यह जगे पर यह बहुत माहिने लगता है तो आप तो अलपसंक्यों को अधिकार चीन रहे हैं संगीतरागी जी यहां पर भी पॉलराइजेशन करा रहे हैं देखें भारतिय जनता पार्टी कोई साधू वेस में तो वहां है नहीं वो चुनाव लड़ रही है और जीतने के लिए लड़ रही है जो चार प्रतिसत आरक्षन दिया गया था वो धर्म के नाम पर वो संविधा पर करते हैं कि 84 प्रतिसत 75 प्रतिसत जो हिंदू है वो तो जातियों में बटा हुआ है वो का लिंगा है लिंगायत है अन्य जातियों में बटा हुआ है भारतिये जनता पार्टी ने भारत की राजनीति में इस विमर्स को उलट दिया बोला ठीक है आप 20 प्रतिसत की राजन अब्स करने जहसे हैं